हेलो प्यारे बच्चों, कैसे हो तुम सब? होपफुली तुम सभी स्वस्थ और मस्त होंगे। तो चलो शुरू करते हैं आज की कहानी। और आज की कहानी को सुनने के लिए जल्दी से पहले अपनी आंखें बंद करो, ताकि इस कहानी को तुम एक मूवी की तरह अपनी आंखों के सामने देख पाओ। इससे तुम्हारा इमेजिनरी पावर भी बढ़ेगा। तो हमारी आज की कहानी है एक बहुत बड़े विशाल पेड़ के बारे में, और इस विशाल पेड़ का नाम है पंचमदा। पंचमदा पेड़ कोई ऑर्डिनरी पेड़ नहीं था। इसका ये एक मेडिसिनल पेड़ था। इसकी पत्तियों में गजब की मेडिसिनल पावर थी। किसी तरह का भी हाई फीवर हो, तेज़ बुखार हो, बेहोशी आ रही हो, इन पत्तों के रस को पिलाने से वो दूर हो जाती थी। और ये अपने आप में एक बहुत ही यूनिक पेड़ था और बहुत कम पाया जाने वाला पेड़ था, और इसीलिए इस पेड़ को बहुत प्यार से नाम दिया पंचमदा। ये पेड़ और इसके साथ के कई पेड़ जो इनके जितने बुजुर्ग नहीं थे, एक गांव के पास के जंगल में उगे हुए थे। और जंगल में वो सारे जवान पेड़ और ये बुजुर्ग पेड़ पंचमदा, जिनका नाम था पंचमदा, बड़े प्यार से रहते थे। इन्हीं के पास एक छोटा सा वाटर पॉन्ड था जिसमें डक और डक के बेबीज तैरा करते थे, मस्ती किया करते थे। इन पेड़ों की शाखाओं पे बर्ड्स आ जाती थी, स्क्विरल्स, एनिमल्स आ जाते थे। तो इस तरह से सब कुछ धीरे धीरे बहुत अच्छा चल रहा था। और इस गांव में धीरे धीरे थोड़े से प्रोग्रेस वर्क जब होने लग गया, डेवलपमेंट होने लग गया, तो सबसे पहली बलि जो लोगों ने चढ़ानी शुरू की वो थी पेड़ों की। सड़कें बनाने के लिए बड़ी बड़ी मशीनों से बिना सोचे लोगों ने पेड़ों को काट दिया। स्कूल्स बनवाने के लिए लोगों ने पेड़ों को काट दिया। फार्म्स बनवाने के लिए बिना सोचे पेड़ों को काट दिया। और इस तरह से डेवलपमेंट के नाम पर इस गांव में लगातार पेड़ों की कटाई होने लग गई। और पेड़ कटते वक्त किसी भी गांववासी के मन में ज़रा सी भी दया नहीं होती थी या ज़रा सा भी ये ख्याल नहीं आता था कि इन पेड़ों में भी जीवन है, ये भी हमारी तरह सांस लेते हैं, ये भी हमारी तरह जीते हैं। किसी के भी मन में ये ख्याल नहीं था। जब जंगल में उगे और पेड़ों ने जो पंचमदा के साथ उगे हुए थे उन्हें ये बात पता चली तो उनके अंदर बहुत नाराज़गी आ गई। वो बहुत ज़्यादा गुस्सा हुए, बहुत एंग्री हो गए और पंचमदा से कहने लगे कि देखा दादाजी, प्यार से पंचमदा को सभी दादाजी बोलते थे, तो उन्होंने कहा देखा दादाजी, गांववासी कितने स्वार्थी हो गए हैं। इन्हें एक बार भी पेड़ का पेड़ काटते वक्त ये नहीं महसूस होता कि हमें भी दर्द होता है, हमारे में भी जान है। सिर्फ डेवलपमेंट के नाम पे पेड़ों को काटे जा रहे हैं, काटे जा रहे हैं और देखो कितना पोल्यूशन बढ़ गया है। हमें बहुत नाराज़गी है गांव वालों के इस बिहेवियर पर और हमने डिसाइड किया है कि अब हम गांव वालों को बिल्कुल कोऑपरेट नहीं करेंगे।
पंचम दा पेड़ ने बहुत समझाने की कोशिश की कि तुम लोग अभी जवान हो, इसलिए तुम्हें नहीं पता कि तुम्हारी ज़िम्मेदारी क्या है। ईश्वर ने तुम्हें एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी दी है कि तुम सभी को स्वस्थ हवा दो और प्रदूषित वायु को अपने अंदर ले लो और स्वस्थ हवा दो, तो तुम अपना काम बस करते रहो। पर पेड़ों की नाराजगी तो जैसे आसमान पर थी। उन्होंने पंचमदा से साफ कह दिया, दादाजी हमारा दिल आपकी तरह बड़ा नहीं है। हमने तो सोच लिया है कि आज से हम सारे इंसानों को बायकॉट करेंगे और इन्हें किसी भी तरह का कोई कॉपरेशन नहीं देंगे। और ये बोलते हुए सारे पेड़ों ने इंसानों को अपनी ऑक्सीजन देना, अपनी पत्तियाँ देना, अपनी लकड़ियाँ देना सब बंद कर दिया। उन्होंने प्रदूषित वायु को अपने अंदर समाना बंद कर दिया। उन्होंने बदले में ऑक्सीजन को देना बंद कर दिया। और जब सारे पेड़ एक साथ स्ट्राइक पर आ गए, हड़ताल पर आ गए, तो गाँव वालों के लिए जीना मुश्किल हो गया। उनकी सांस नहीं आने लगी क्योंकि ऑक्सीजन न होने से वो सांस नहीं ले पा रहे थे। सब ब्रीथलेसनेस से तड़पने लग गए और जंगल में जाकर पेड़ों से गुहार लगाने लगे, पर पेड़ों के मन में जरा भी दया नहीं आई। गांववासी निराश मन से अपने घर आ गए और कई बुजुर्ग तो सांस लेने के लिए तड़पने लग गए। लेकिन सभी जवान पेड़ों ने सोच लिया था, कुछ भी हो जाए अब हम इंसानों को सबक सिखाएँगे। पंचम दा ने इन पेड़ों को बहुत समझाने की कोशिश की कि सारे मेरे प्यारे बच्चों, अपनी नाराजगी छोड़ दो, अपनी जिद छोड़ दो, वापस से सभी को ऑक्सीजन देने लग जाओ, नहीं तो कई लोग मर जाएँगे और हाहाकार मच जाएगा। लेकिन पेड़ तो अपनी जिद पर थे। तब पंचम दा ने कहा कि आज तुम सभी लोगों को समझाने के लिए मैं अपनी कहानी तुम्हें सुनाता हूँ। ये कहानी तब की है जब मैं भी बड़े जोश में रहता था, मेरे दिमाग में भी बड़ी गर्मी थी और मैं तुम्हारी ही उम्र का था। तुम्हें पता है कि मेरी पत्तियों में बड़ी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ हैं। मेरी पत्तियों के रस को पिलाने से हाई फीवर उतर जाता है, बेहोशी खत्म हो जाती है। तो मुझे लोग बड़ा पसंद करते थे और मेरा बड़ा ध्यान रखते थे। और उस वक्त भी मेरे साथ तुम्हारी तरह बहुत सारे साथी पेड़ थे। वो भी जवान थे, उस वक्त मैं भी जवान था। हम पक्के दोस्त थे, हम मिलकर बातें करते थे, मिलकर गीत गाया करते थे, मिलकर प्रदूषित हवा को अपने अंदर लेते थे और स्वस्थ हवा को बाहर देते थे। हम बहुत ही खुश थे और हमारी दोस्ती बहुत ही पक्की थी। लेकिन एक दिन बेदर्द इंसानों ने बड़ी-बड़ी मशीनों को लाकर वहाँ खड़ा कर दिया और देखते ही देखते मेरे सारे प्यारे फ्रेंड्स, मेरे सारे दोस्तों को उन्होंने काटना शुरू कर दिया। मैं चीखता रहा, चिल्लाता रहा, पर मेरी आवाज़ किसी ने नहीं सुनी। मेरे मन का दर्द किसी ने नहीं समझा और उन पेड़ों की पुकार भी किसी ने नहीं समझी, उन पेड़ों का दर्द भी किसी ने नहीं समझा। बड़ी बेरहमी से कुछ ही मिनटों में उन्होंने मेरे सारे फ्रेंड्स को काट डाला और एक ट्रक में भर कर ले गए। उन्होंने बस मुझे छोड़ दिया क्योंकि उन्हें पता था कि मैं एक मेडिसिनल पेड़ हूँ और मेरी पत्तियाँ बहुत ही आयुर्वेदिक हैं और मैं बहुत ही कम पाया जाता हूँ। सिर्फ इसीलिए उन्होंने मुझे छोड़ दिया, नहीं तो वो मुझे भी काट देते। मुझे उस दिन इतना गुस्सा आया, मैं बहुत रोया और बहुत ज़्यादा गुस्से की वजह से मैंने प्रण किया कि अब किसी भी इंसान की जान जाए तो जाए, पर मैं अपनी मेडिसिनल प्रॉपर्टीज़ वाली पत्तियाँ किसी इंसान को नहीं दूंगा। मैं किसी को भी ऑक्सीजन नहीं दूंगा, मैं किसी भी इंसान को कोऑपरेट नहीं करूंगा। और मैंने ऐसा ही करना शुरू कर दिया। कोई भी अगर मेरे पास आता था और मेरी पत्तियों के लिए हाथ बढ़ाता था, मैं अपनी टहनियों को ऊंचा कर लेता था और वो इंसान निराश ही पहुंच जाता था। एक दिन एक माँ अपनी गोदी में बच्चे को लेकर आई। वो बच्चा मुश्किल से चार या पाँच महीने का होगा और वो बुरी तरह रो रही थी। उसका बच्चा तेज बुखार में तप रहा था। उस माँ ने आते ही इस पे मुझे देखकर एक बड़ी सी मुस्कान दी और कहा, प्यारे पेड़, तुम मुझे मिल गए, अब बस तुम्ही से मुझे आस है। मैंने कितने वैद्य और हकीमों से ट्राई किया, मैंने अपने बच्चे का इलाज करवाया, पर सभी ने मुझे तुम्हारे ही पास आने के लिए कहा और कहा कि तुम्हारी पत्तियों के रस से ही मेरे बच्चे का बुखार सही होगा। प्लीज़ मुझे अपनी पत्तियां दे दो ताकि इससे मैं अपने रस निकाल कर अपने बच्चे को पिलाऊं और मेरा बच्चा ठीक हो जाए। इसका तेज़ बुखार उतरने का नाम ही नहीं ले रहा और इसकी वजह से इसे लगातार बेहोशी आ रही है। बस अब मुझे तुम ही से आस है, तुम ही मेरी पुकार सुन लो। लेकिन मैं तो इतना गुस्से में था कि वो गुस्सा मेरे सिर पर चढ़ा हुआ था। मैंने उसे साफ मना कर दिया और जब वो उस औरत ने मेरे पत्तों को लेने के लिए हाथ बढ़ाया, मैंने अपनी टहनियों को ऊंचा कर लिया। मैं घमंड से खड़ा रहा, पर मैंने अपनी एक भी पत्ती उस औरत को नहीं दी। वो औरत रोने लगी, गिड़गिड़ाने लगी, मेरी कुछ पत्तियों के लिए अपने आंचल को फैलाने लगी, लेकिन मैं तो जैसे सख्त दिल हो गया था। जब पास ही तालाब में बैठे बतख ने ये सब कुछ देखा तो उस बतख ने आकर उस औरत से कहा कि सारी रास्तान उस बतख ने उस औरत को सुनाई कि ये जो पंचम दा हैं, ये दादाजी पेड़ हैं, ये इसलिए नाराज़ हैं क्योंकि इनके सारे पेड़ों को इंसानों ने बेदर्दी से काट डाला। अगर तुम सचमुच चाहते हो कि पंचमदा को कोई समझाए तो तुम Mother Nature की प्रे करो, प्रकृति माँ ही आखिर इन्हें समझा पाएगी। उस माँ ने ऐसा ही किया। आंखें बंद कर वो प्रकृति माँ को बुलाने लग गई कि माँ, तुम भी एक माँ हो, तुम मेरा दर्द समझ सकते हो। मेरा बच्चा अगर इसे दवा नहीं मिली, इन पत्तों का रस नहीं मिला तो ये जिंदा नहीं बचेगा, ये मर जाएगा, ये अंतिम सांसें ले रहा है। माँ मेरी मदद करो। उस माँ की करुण पुकार सुनकर Mother Nature सामने प्रकट हुई और Mother Nature ने कहा कि चिंता मत करो, मैं पंचमदा को ज़रूर समझाऊंगी। पंचमदा को पुकारते हुए Mother Nature ने कहा कि मेरे प्यारे पंचमदा, तुम ये क्या कर रहे हो? पंचमदा ने कहा कि माँ, आपने देखा ना कि इंसानों ने कितनी बेदर्दी से मेरे सारे फ्रेंड्स को काट डाला। क्या इन्हें बिल्कुल महसूस नहीं होता कि हमें भी दर्द होता है, हमारे में भी जान है? ये बहुत ही निर्दयी हैं, ये बहुत ही स्वार्थी हैं, इन्हें सबक सिखाने के लिए करना ही होगा।
माँ ने कहा, नहीं मेरे बेटे बेटे, तुम्हें मैंने इस प्रकृति की गोद में इसलिए बनाया है कि तुम इस प्रकृति को बचा सको। तुम्हारी ही वजह से मैं भी साँसें ले पा रही हूँ। अगर तुमने अपनी ऑक्सीजन को देना बंद कर दिया तो मैं भी साँसें नहीं ले पाऊँगी। तुम्हारा फ़र्ज़ है, तुम्हारे पास ये अधिकार है, तुम्हारे पास ये संपदा है कि तुम लोगों को जीवन दे पाओ। तो अपनी संपदा को बांटो। मेरे प्यारे बेटे, अपनी पत्नियों को इस माँ को दे दो। क्या तुम्हें अच्छा लगेगा कि तुम्हारी जिद की वजह से ये छोटा सा बालक, ये नन्हा सा बालक अपनी ज़िंदगी खो दे? क्या तुम इस छोटे से बालक की मौत के जिम्मेदार बनना चाहोगे? नहीं, तुम्हारा फ़र्ज़ है कि तुम दया बांटो, ताज़ी हवा बांटो, लोगों में प्यार बांटो और तुम वही करते रहो। मेरे प्यारे बेटे, अपनी जिद छोड़ दो। Mother Nature की बात पंचमदा को समझ में आ गई। पंचमदा ने अपनी जिद छोड़ दी, हाथ झुकाकर माँ से क्षमा मांगी और देखते ही देखते Mother Nature वहाँ से गायब हो गई। पंचमदा ने झट-झट अपनी पत्तियाँ नीचे गिरा दी। माँ ने जल्दी से पास ही रखे पत्थर से उसे पीसा और उसका रस अपने बच्चे को पिलाया। रस मुँह में जाते ही बच्चा किलकारियाँ मार के रोने लग गया। माँ उस पेड़ से पंचमदा से लिपट गई और उसे ढेरों आशीष देने लग गई कि तुमने आज मेरे बेटे की जान बचाई है, तुम जुग जुग जियो, तुम्हारी बहुत लंबी उम्र हो, तुम हमेशा इस तरह से अपनी पत्तों की संपदा से, पत्तों की संपत्ति से लोगों में आरोग्य बांटो, लोगों में अच्छी हेल्थ बांटो। मैं तुम्हें आशीर्वाद देती हूँ and thank you so much कि तुमने मेरे बच्चे की लाइफ बचाई। जब उस माँ के ग्रैटिट्यूड को पंचमदा ने सुना तो उन्हें लगा कि वो कितनी बड़ी गलती करने जा रहे थे, उनकी जिद कितनी गलत थी। और सुनाते सुनाते पंचमदा की आँखों में आँसू आ गए। यही Story जब उनके पास के सारे यंग पेड़ों ने सुनी तो उन्हें भी अपनी गलती का एहसास हो गया और उन्होंने आँखें बंद करके Mother Nature से कहा, Mother Nature हमें माफ़ करना, हम एक बहुत बड़ी गलती करने जा रहे थे, हम इस गुस्से में आकर तुम्हारी दी हुई ज़िम्मेदारी को ठुकराने जा रहे थे, हमें माफ़ करना Mother Nature. और ये कहते कहते सभी सभी यंग पेड़ों ने अपनी जिद छोड़ दी और वो ऑक्सीजन देने लग गए। ऑक्सीजन देते ही गाँव के सभी लोगों में फिर से सांस आ गई और वो फिर से खुश हो गए। लेकिन उन लोगों को अब समझ में आ गया था कि ये पेड़ों की जिद थी और अगर पेड़ अपनी जिद पर आ गए तो उनके लिए एक पल भी जीना मुश्किल है। गाँव वालों को अपनी सम, गलती समझ में आ गई थी और उन्होंने निश्चय किया कि उन्होंने जितने पेड़ काटे हैं वो उससे तीन गुना ज़्यादा पेड़ लगाएँगे और उनका ख्याल भी रखेंगे ताकि वो बड़े पेड़ बन जाएँ। और गाँव वालों ने अपनी गलती को सुधारा भी और ढेर सारे नए नए पौधे उस गाँव में सड़कों के किनारे, बगीचों में, जंगलों में लगाए और सभी पेड़ों से आकर माफ़ी मांगी। तो इस तरह से वो सभी पेड़ और गाँव वाले दोस्त बन गए। तो यही थी हमारी आज की छोटी सी कहानी। पंचमदा की का Story से सभी यंग पेड़ों को एक सबक मिला। और हमें क्या सबक मिला इससे? हमें ये सबक मिला कि हमें भी पेड़ों का ख्याल रखना है। ये पेड़ हमारा अस्तित्व है, इन्हीं से हम हैं, इन्हीं से हमें ज़िंदगी की सारी चीज़ें मिलती हैं, हवा मिलती है जिससे हम साँसें लेते हैं, इनकी पत्तों से, फूलों से, फलों से हम खाना बनाते हैं, इनसे मिलने वाले कपास से हमारे कपड़े बनते हैं। हमारी लाइफ की कोई भी चीज़ नहीं है जो डायरेक्टली या इनडायरेक्टली इन पेड़ों से ना जुड़ी हो। तो हमें पेड़ों को लगाना है, पेड़ों को बचाना है। एक डिटर्मिनेशन लेते हैं कि अपने हर बर्थडे पे एक पेड़ तो लगाएँगे और उसका ख्याल भी रखेंगे, ठीक है? तो चलो आज एक छोटा सा प्रॉमिस अपने आप से करते हैं और इस कहानी को अपने फ्रेंड्स से भी शेयर करते हैं ताकि वो भी इस Story की हेल्प से एक अच्छा लेसन सीखें और वो भी डिटर्मिन्ड हो जाएँ कि वो भी पेड़ों को संभालेंगे, पेड़ों से प्यार करेंगे, उन्हें काटेंगे नहीं और अपने बर्थडे पे पेड़ लगाएँगे। और हाँ, हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना और बेल आइकन को हिट करना ताकि कोई भी नई Story आए तो तुम्हें उसका नोटिफिकेशन मिले। और हर दिन शाम आठ बजे हमारी नई Story के साथ मैं आती हूँ, उसे सुन सुनना बिल्कुल भी मत भूलना। तो कल मिलते हैं नई Story के साथ शाम आठ बजे, ठीक है? अपना ख्याल रखना। Lots of blessings.